स्वागत है आपका दुनिया की सबसे पड़ी प्लांट फैक्ट्री में थाई सो एकड में फैली पौधों की वो फैक्ट्री जिसमें पॉली हाउस, नेट हाउस, ग्रीन हाउस, रोबोटिक ट्रांस प्लांटिंग फैसिलिटीज के साथ प्रोडक्शन फैसिलिटी मौजूद हैं यहां तैयार होते हैं फलो, सबसियों और आशिधियों के नायाब पौधे जैन हाई टेक प्लांट फैक्ट्री में पचास से जादा किस्मों के पंद्रा करोड से अधिक प्लांट्स हर साल तैयार किये जाते हैं इस आधुनिक और हाई टेक फैक्ट्री में 1995 से आज तक एक दशमलव पांच बिलियन यानी 150 करोड पौधे किसानों के खेतों तक पहुँचाए जा चुके हैं जैन इरिगेशन ने जब पौध निर्मान के क्षेतर में काम करना शुरू किया तो इसमें काफी रिसर्च इसमें किये काफी इनोवेशन इसमें किये और हमने यह देखा कि यह केवल प्लांट नर्सरी तक यह सिमितना रहें तो इस पहुद निर्मान के कारी को फैक्टरी के स्टैंडर्ड लगाये जाए इसी को लेकर के हाइटेक प्लांट फैक्टरी यह कंसेट जैन इरिगेशन ने फिर्स टाइम लाँच किया इस एक्टिविटी को हमने जब शुरू किया था तो 50,000 पहुदे हमने एक साल में बना करके बेचे थे आज इसकी टोटल संख्या है 15 करोड पहुदे हमारा फाइनल जो टारगेट है वो 100 करोड पहुदे हम बनाना चाहते हैं जैन हाइटेक प्लांट फैक्टरी का आधार रही टीशू कल्चर प्लांट टेक्नलोजी जिसने किसानों की जेबों को मुनाफिस से भड़ दिया 1990 के दशक में जब केले की फसल कई बीमारियों रोगों और पुरानी क्रिशी परंपराओं से जूज रही थी ऐसे में जैन इरिगेशन की टिशू कल्चर पौध और तंत्र ज्यान ने किसानों के लिए तरक्टी के नए द्वार खोल दिये केले की जो खेती उख करती थी वो सखर से गाठ से लगाय जाता था चुट्टा पानी दिया जाता था केले की एक फसल बीस मैदे में आती थी चेले का हर्वेस्टिंग पीरेड चे मैडे का था हमारे देश में पूरे विश्वा में चलने वाली ग्राण नाइन ये वराइटी नहीं थी इसी विशय को लेकर के जैन इरिगेशन ने 30 साल पहले 1994 में में कीशु कल्चर टेकनीक से केले पहुदों का निर्मान शुरू किया तो इसका नतीजा ये हुआ कि ये उत्पादक्ता 25 से लेके 30 मेटरिक टन प्रती एकड पहुँच गई भारस सरकार द्वारा सर्टिफाइड जैन हाई टेक प्लांट फैक्टरी में पौध तयार करने की प्रक्रिया को चार श्रेणियों में बाटा गया है सीड, सीडलिंग, टिशू कल्चर और ग्राफ्टलिंग यहां तयार होते हैं केला, आम, अनार, नारियल, पपीता, शरीफा, अमरूद, एयर, आलू, काली मिर्च से लेकर कौफी और सबजियों के करोडो रोगमुक्त और एडवांस पौधे ग्रेंड नैन जैसी केले की उन्नत किस्मों को देश के कोने-कोने में किसानों तक पहुचाने के बाद जैन हाइटेक प्लांट फैक्टरी ने भारत के किसानों को जैन स्वीट औरेंज का भी तौफा दिया है विदेश से लाई गई मौसंबी की ये खास किस्म जैन स्वीट औरेंज नाम से ट्रेड मार्क है इस फल में बीज कम और रस जादा है ये फ्रेश खाने के लिए और प्रोसेसिंग योग्य एक मात्र वेराइटी है लिम्बू अर्गिय फलो में हमने तेरा साल पहले एक जैन स्वीट औरेंज जो की ज्यादा जूस देने वाली कम सीड और किसानों के हीट में ज्यादा उपज देने वाली किसमें हमने यहां पर इंट्रोडूस किया हुआ है जैन हाइटेक प्लांट फैक्टरी में प्रतेक फसल और उसकी किसम के लिए नई तकनीक का इस्तमाल किया जाता है इस फैक्टरी में किसानों के खेतों में आने वाले रोगों, बीमारियों और व्यवहारिक मुश्किलों को दूर किया जाता है जेन हाइटेक प्लांट फैक्टरी में आम के पौधे भी क्लेफ्ट ग्राफ्टलिंग से तयार किये जाते हैं खास तरह के कप और मीडिया में तयार किये गए ये पौधे किसानों को सफलता की गैरंटी देते हैं जेंग घ्रफिलिंग इस टेकनोलाजी को अगर आप देखेंगे थो इसमें खास करके जो रूडब स्टॉक है यह यह कॉंपीटिबल रूडब स्टॉक इसमें उज किया जाता है और इसमें जो कंटेणिर रहे उसकी साइज और विशेश करके बनाई गई है, जो कि नीचे आ करके कोइल होती नहीं है। चैन हाइटेक प्लांट फैक्टरी ने और तो प्लग हाइटेक सीडलिंग नर्सरी भी विक्सित की है। यहां टमाटर, प्यास, मिर्च, बैंगन, शिमला मिर्च, को भी जैसी बहुत सी सबजियों के सीडलिंग तैयार किये जाते हैं जे इन हाइटेक प्लान फैक्टरी में सीडलिंग जी वी जन जो हैं गे 24 साल से हम लोग 30 एकड में कर रहे हैं करोडो नए पेडों को जन्म देने वाली ये फैक्टरी हजारों महिलाओं का अपना यूनिवर्स भी है जैन हाइटेक प्लान फैक्टरी की खूबी ये भी है कि एक तरफ जहां विशेशग्य, वज्यानिक और एक्सपर्ट्स की टीम है वहीं दूसरी तरफ इन कुशल महिलाओं के हाथ भी शामिल हैं, जो एक-एक पौधे को नवजात शिशू की तरह पालते और सवारते हैं जैन हाइटेक प्लान फैक्टरी, इसे हम महिलाओं का किंग्डम भी कह सकते हैं जैन हाइटेक प्लान फैक्टरी में तयार किये जाने वाले पौधों का जैन हिल्स के बारा सो पचास एकड के रिसर्च फार्म पर ट्रायल किया जाता है किसानों के खेतों में लगातार जाँचा परखा जाता है और उनकी परफॉर्मेंस देखने के बाद ही कमर्शल प्रोडक्शन शुरू किया जाता है जैन इरिगेशन के रिसर्च और डेमोस्ट्रेशन फार्म के उपर अनार के पौधों की टेकनोलोजी विक्सित करने के बाद धाई लाग पौधों को हमने किसानों को फ्री और पॉस्ट डिस्ट्रिबीट किया ताकि हमें हर किसान का फिडबैक इसमें मिले हमने ये पौधे महारास्ट्र, गुजरात, करनाटका, अंधर प्रदेश इन चार राज्यों में इनको हमने डिस्ट्रिबीट किया था और चार राज्यों से हमने किसानों का फिडबैक इसमें लिया और तभी जाकर के उसके बाद दो साल के बाद इस प्राड़क को कमर्शल तोर पे लांज किया हम थाहिली में केला बनाते थे मटी डालते थे और उसके अंदर पवदा लगाते थे शेडाउस हुआ करता था तो क्या इन चीजों से हम गुनवत्ता संबाल रहे हैं हमारे हाथ में कोई गुनवत्ता का का कंट्रोल नहीं है और इसलिए हम सव प्रतिश है बाजू से नेट लगिए पूरा इंसेक्ट प्रूप है और इसलिए किसान भाईयों में आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं यह पवदा सव प्रतिशत वाइरस इंडेक्स है सव प्रतिशत वाइरस प्री है जैन हाईटेक प्लांट फैक्टरी से सीजन में हर दिन 10 लाख पौधे, 100 से जादा ट्रकों के जरिये देश के कोने कोने में किसानों के खेतों में भेजे जाते हैं हर रोज बढ़ते पौधों के आंकड़े, नई किस्मों पर शोध और इन सबसे उपर किसानों के बढ़ते भरोसे के दम पर जैन हाईटेक प्लांट फैक्टरी दुनिया की सबसे बड़ी, सबसे हाईटेक और भरोसे मंद प्लांट फैक्टरी बनी हुई है भरोसा हमारा मुनाफ़ा आपका शुद्ध बीज की उपज रस युक्त सुनहरे फल